नमस्कार, मेरा नम अभिशेक और क्लीन के इस पॉड़कास्स सीरीज में आपका स्वागत है हमने ये पॉड़कास्ट आप तक डियारी शेत्र की कहानिया पहुचाने के लिए शुरू किया है और आज इस एपिसोड में हमारे साथ है आयूश मिश्रा जी एंपिर रार से नमस्ते आयूश जी तो मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि आपकी कंपनी एंपिर रार क्या काम करती है अपिर रार एनर्जी एक एनर्जी टेक कंपनी है जो नई बैटरी टेकनोलोजीज जैसे लिथियम आयन और सॉफ्ट्वेर टेक्नीक्स जैसे मशीन लर्निंग और ए आई को कंबाइन करके एक एनर्जी स्टोरज सिस्टम्स बनाती है हमारे सिस्टम्स किलोवार्ट स्केल से शुरू होते हैं और मेगवार्ट स्केल तक बनते हैं किलोवार्ट स्केल के सेग्मेंट्स में हम रूरल एलेक्रिफिकेशन में काफी काम करते हैं और मेगवार्ट स्केल के सेग्मेंट्स, रिन्यूबल एनरजी जैसे की सोलर या विंड को ग्रिड में इंटेग्रेट करने के काम आते हैं आपकी कंपनी की शुरुवात कैसे हुई और आपकी कंपनी क्यू शुरू की गई थी तो हमारी कंपनी की शुरुवात हुई थी 2017 में मैं और मेरे दो कॉलीग्स उस समय एक सोलर कंपनी में काम करते थे और हमने पिछले पांथ चार-पांथ सालों में देखा था कि सोलर इंडस्ट्री बहुत ही तेजी से ग्रो हुआ जिसका में रीजन था कि सोलर पैनल के जो प्राइस थे वो काफी गिरे दो हजार सत्रा में हमें यह यकीन था कि लिथियम आयन बैटरी के प्राइस भी उसी तेजी से जैसे सोलर पैनल के प्राइस गिरे थे वैसे ही गिरेंगे और इसका जो इंपक्ट है वो कई सेक्टर में दिखाई देगा जैसे कि rural electrification, grid का decarbonization और electric vehicles तो यही reason था कि हमने Ampere R शुरू किया और हम उसके माध्यम से basically यह जो energy transition है इसको accelerate करने की कोशिश कर रहे हैं क्या आप हमें अपने इतने सालों के तजर्वे में देखी हुई कुछ सफलता कि कहानिया बता सकते हैं Can you share some success stories from the field? So हमने काफी सारे mini grids की study की और हमने यह realize किया कि mini grids के खराब होने का main reason था कि वहाँ पे जो लगे हुए electronics और batteries हैं वो बहुती जल्दी बंद पड़ जाते हैं अब इसका main reason है कि यह जो electronics और batteries हैं यह गाओं के harsh environment में चलने के लिए नहीं बने थे इस problem को solve करने के लिए हमने एक plug and play energy storage system बनाया जिसका नाम रखा gridlock और यह system हम पाइलेट कर रहे हैं बिहार में अब यह system दो तरफा advantage देता है एक यह बहुती long life lithium-ion system है जो की तकरीबन 10 साल चलता है वर्सिस जो conventional lead acid systems थे वहाँ पे आपको तीन या चार सार में battery बदलनी पड़ती है अब इसका advantage यह है कि यह mini grid का जो cost economics है वो तकरीबन 15% से better कर देता है second advantage यह system का यह रहा कि यह mini grid के operations को कई हद तक automate कर देता है तो यहाँ पे आपको कोई भी manually equipment को switch on switch off करने की जरूवत नहीं पड़ती और जैसे जैसे आपके पास और data generate होता है from inverter या battery या load side का तो आप अपनी algorithms को और better कर सकते हैं जिसकी वैसे आप अपने operations को further optimize कर सकते हैं मेरा अगला सवाल यह है कि अब तक आप इस DRI शेत्र से क्या सीखें हमने पिछले कई सालों में यह तो देखा है कि electricity grid काफी हद तक rural pockets में पहुंच किया है या अगले कुछ सालों में पहुंच जाएगा अब सबसे वड़ी problem है कि power quality और reliability अभी भी काफी खराब है और rural pockets में दो बहुत ही खराब है तो हम यह मानते हैं कि इस problem को solve करने के लिए advanced energy storage और AI बहुत ही critical होंगे मेरा आखरी सवाल आपसे यह है कि भविष्य में आप इस शेत्र में क्या परिवर्टन आते हुए देखते हैं what are the changes you expect this sector to see in the near future so in the near future आप कोवेट की वैजे से देखी रहे हैं कि काफी सारे occupations अब work from home हो गया है मुझे लगता है कि foreseeable future में power sector में भी कई सारे jobs अब work from home ही होंगे slightly longer term horizon अगर आप देखें तो power sector एक transition phase में है जहां पे आप unidirectional flow of power से एक bidirectional flow of power में जा रहे हैं जैसे rooftop solar add हो रहा है, mini grids, grid से connect हो रहे हैं यह bidirectional flow of power distribution companies के लिए एक challenge है और एक opportunity भी है नए किसम के business models उनको create करने पड़ेंगे efficiency लाने के लिए उन्हें नई technologies adopt करनी पड़ेंगी जैसे demand side management, energy storage, AI तो एक exciting phase में तो हम फिलाल है, it's a good phase to be in धन्यवाद आईश जी आपके समय के लिए और मैं हमारे दर्शकों से भी धन्यवाद कहना चाहूँगा कि उन्होंने हमारा ये podcast सुनाया देखा, धन्यवाद उन्हों खोचेसर हमारे की लद्ए